अस्सलाम वालेकुम how are you all. आज हम बनाने जा रहे हैं chicken fried rice, Chinese chicken fried rice. इसके लिए हमने लिया है 300 ग्राम चिकन। इसमें हमने डाल लिया है वन टीस्पून काली मिर्च, वन टीस्पून नमक और इसे अच्छे से मैरिनेट करेंगे। इस तरीके से हमें ज़्यादा कुछ डालना नहीं है। बहुत ही आसान सी रेसिपी है। आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, आपकी सपोर्ट की हमें ज़रूरत होती है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। ये रहा पैन, हाई फ्लेम पर हमने पैन रखा है। इसमें हमने डाल लिया है कुकिंग ऑयल, हमने डाल लिया है टू टेबलस्पून कुकिंग ऑयल और मैरिनेट किया हुआ चिकन हम हमारे इस पैन में डाल लेंगे और इसे अच्छे से सौटे कर लेंगे। बहुत ही आसान सी रेसिपी है हमारी, बहुत ही शानदार और ज़बरदस्ती होती है। डेली सेम जो खाते हैं हम बोर हो जाते हैं। आप चाहो तो चिकन ज़्यादा भी ले सकते हैं। मैं सिर्फ हाफ के जी राइस बना रही हूँ, इसके लिए मैंने लिए हैं 300 ग्राम चिकन लिया है हमने और इसे हम हाई फ्लेम पर सौटे कर लेंगे। हमने हाफ के जी राइस लिए हैं और उसे हमने उबाल कर रख लिए हैं और हम सारे वेजिटेबल्स को भी अच्छे से चॉप करके रख लिया है। आप चाहो तो चिकन के पीसेस और छोटे भी कर सकते हैं, लेकिन जैसे ही तले जाते हैं चिकन के पीसेस छोटे हो जाते हैं, इसीलिए मैंने मीडियम साइज़ के पीसेस रखे हैं। और ये सौटे हो चुका है, इसे आप चाहो तो ढककर भी रख सकते हैं। ये रहा जिंजर गार्लिक पेस्ट, हमने two teaspoon ginger garlic paste लिया है। चिकन के हिसाब से आप ले सकते हैं। इसे भी हम अच्छे से सौटे कर लेंगे, इसकी जो कच्ची बो रही थी वो दूर हो जाए। इस तरीके से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख ही रहे हैं ये अच्छे से नरम सा हो चुका है। इस तरीके से हमने अच्छे से सौटे कर लिया है। हमारे ये सारे वेजिटेबल्स है, इसमें है गाजर, कैबेज, कैरेट एंड कैप्सिकम। आप चाहो तो प्याज भी डाल सकते हैं। हमने सब चॉप करके रख लिया है, अच्छे से धो लिया हमने इसे और हम इसे अच्छे से चॉप कर लिए हैं और इसे अच्छे से सौटे कर लेंगे। हमारे चिकन में ही चिकन का सारे का सारा जो भी स्टार्च होता है वेजिटेबल्स का और चिकन का स्टार्च एक दूसरे में अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएगा, इसीलिए मैंने चिकन बाहर नहीं निकाला है, टूटेगा नहीं हमारा चिकन। और हम वेजिटेबल्स को अच्छे से सौटे कर लेंगे। आप जितनी चाहे ले सकते हैं कैप्सिकम। कैप्सिकम अच्छी लगती है, कई सारे लोगों को पसंद आती है। और इसमें का हम इतना भूनेंगे कि इसका पानी ऑब्जॉर्ब हो जाए इसी में।
अच्छे से हम सौटे कर लेंगे। हमने एक मिनट के लिए इसे कवर करके रख लिया है। ये अच्छे से नरम से हो चुके हैं। इसमें हम डालेंगे सोया सॉस वन टेबल स्पून। आप जितना चाहो ले सकते हो चावलों के हिसाब से। इसमें हमने डाल लिया है सोया सॉस और इसे अच्छे से सौटे कर लेंगे। हमारे वेजिटेबल्स अच्छे नरम से हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल लेंगे चिली सॉस। हम सारे जो जितने भी सॉसेस है वन वन टेबल स्पून लेंगे। ये रहा टोमेटो सॉस और ये रहा विनीगर। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। और ये रहा नमक हिस्ब ज़ायका, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम डाल लेंगे मसाला, जो कि फ्राइड राइस मसाला होता है, आसानी से हमें मिल जाता है। हम वो मसाला डाल लेंगे इसमें। और अब हम इसमें डाल लेंगे उबले हुए चावल जो हमने उबाल कर रख लिए। थोड़े थोड़े से डालेंगे, एक साथ डालने से अच्छे से मिलेंगे नहीं, इसीलिए हम चावलों को खोल खोल कर डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे, जिससे सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स एक दूसरे में अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। इसी तरीके से हम हमारे थोड़े थोड़े चावल करके डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। और हमारा स्टोव है मीडियम फ्लेम पर, आप सिम पर भी कर सकते हैं, नीचे से लगे नहीं। हमारा ये जो अटेंसिल है इसकी खासियत ये होती है कि नीचे से लगने नहीं लगता है, चावल नीचे से नहीं लगते हैं, करी भी नीचे से नहीं लगती है। हमारी इस अटेंसिल की यही खासियत होती है। इस तरीके से हम सारे के सारे हमारे चावल डालकर हमारे इन मसालों में अच्छे से मिला लेंगे। हमारे वेजिटेबल्स और चिकन में हम हमारे सारे चावलों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही हम सेम सा बनाते हैं तो बच्चे बड़े सब बोर हो जाते हैं। हमारे नॉर्मल से चावलों को ही हम अच्छे अच्छे नए नए वे से जब बना कर देते हैं तो सब खुश होकर खाते हैं। जैसे कि चावल हमारे पास बचे हुए भी होते हैं कभी-कभी रात के, तो हम उसे भी इस तरीके से बना सकते हैं। लेकिन ये हमने फ्रेश चावलों का बनाया है chicken fried rice restaurant style. इस तरीके से हम बना लेंगे हमारे चाइनीज़ chicken fried rice को और इसे हम रख लेंगे फाइव मिनट्स के लिए सिम पर। और ये तैयार हो चुका है, ज़बरदस्त और शानदार सी खुशबू आ रही है। ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। दुआओं में याद रखिए। इंशाअल्लाह नेक्स्ट न्यू रेसिपी के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you for watching.